BA third year political science second paper international relation के स्टूडेंट्स यूनिट फोर्थ में हम पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा भारत की परमाणु नीति उन्नीस सौ अड़सठ के बाद। आज हम देखेंगे इसी टॉपिक के अंतर्गत कि भारत की परमाणु नीति के आगे के जो क्रम में जो विभिन्न हमारी पॉलिसी रही है, वो क्या रही है। भारत की परमाणु नीति में एनपीटी के संदर्भ में हम आज बात करेंगे, जिसे गैर प्रसार उपचार संधि भी कहा जाता है। ये एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर की ऐतिहासिक संधि है और इसका उद्देश्य है परमाणु हथियारों और हथियारों की तकनीक के प्रसार को रोकना, परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग में सहयोग को बढ़ावा देना और परमाणु निशस्त्रीकरण और सामान्य और पूर्ण निशस्त्रीकरण को प्राप्त करने के लक्ष्य को आगे बढ़ाना। संधि परमाणु हथियार राज्यों द्वारा निशस्त्रीकरण के लक्ष्य के लिए एक बहुपक्षीय संधि में एकमात्र बाध्यकारी प्रतिबद्धता का प्रतिनिधित्व करती है। 1968 में हस्ताक्षर के लिए खोला गया था इस संधि को और संधि 1970 में लागू हुई थी। 11 मई उन्नीस को संधि को अनिश्चित काल के लिए बढ़ा दिया गया और इसके बाद संधि में कुल एक सौ इक्यानवे राष्ट्र शामिल हुए, जिनमें पाँच परमाणु हथियार वाले राज्य भी शामिल थे। अधिक देशों ने किसी अन्य हथियार सीमा और निशस्त्रीकरण समझौते की तुलना में एनपीटी की पुष्टि की है। संधि के महत्व को एक वसीयतनामा का रूप दिया है। अप्रसार संधि के मौन प्रावधान यदि देखे जाएँ तो इस प्रकार हैं। इस संधि के लिए प्रत्येक परमाणु हथियार राज्य पार्टी किसी भी प्राप्तकर्ता को हस्तांतरित नहीं करती। परमाणु हथियार या अन्य परमाणु विस्फोटक उपकरण या सीधे या परोक्ष रूप से ऐसे हथियारों या विस्फोटक उपकरणों पर नियंत्रण और परमाणु हथियारों या अन्य परमाणु विस्फोटक उपकरणों के निर्माण या अन्यथा निर्माण या अन्यथा किसी भी रूप में इस तरह के हथियारों को बढ़ावा देने से रोकती है।
इसके साथ ही परमाणु हथियारों या अन्य जो भी परमाणु विस्फोटक हैं, उनके निर्माण या फिर उनको गैर परमाणु हथियार राज्यों को सहायता देना हो या प्रोत्साहित करना हो या प्रेरित करना हो, इस इस प्रकार के किसी भी प्रकार की सहायता ये देश जो संपन्न है परमाणु क्षमता से, वो ऐसे देशों को कोई भी सहायता प्रदान नहीं करेंगे, ऐसा इस संधि में प्रावधान है। इस संधि के लिए प्रत्येक गैर परमाणु हथियार राज्य पार्टी परमाणु हथियारों या अन्य परमाणु विस्फोटक उपकरणों की किसी भी शक्ति से हस्तांतरण के रूप में प्राप्त नहीं करती और ऐसे हथियारों, विस्फोटकों पर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से नियंत्रण रखती है। परमाणु हथियारों या अन्य परमाणु विस्फोटक उपकरणों का निर्माण या अन्यथा अधिग्रहण नहीं करना, परमाणु हथियारों या अन्य परमाणु विस्फोटक उपकरणों के निर्माण में कोई भी सहायता न तो लेना और न किसी को से प्राप्त करना। संधि के सभी पक्ष सुगम बनाने और परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग के लिए उपकरण, सामग्री और वैज्ञानिक और तकनीकी जानकारी के पूर्ण संभव आदान प्रदान में भाग लेने का अधिकार रखते हैं। ऐसा करने की स्थिति में संधि की पार्टियों अकेले या अन्य राज्यों या अंतर्राष्ट्रीय संगठन के साथ मिलकर परमाणु ऊर्जा के अनुप्रयोगों के विकास के लिए, विशेषकर गैर परमाणु हथियार क्षेत्र में सहयोग करने के लिए सहयोग किया जाएगा। दुनिया के विकासशील क्षेत्रों की जरूरतों के लिए उचित विचार के साथ संधि के लिए राज्य पार्टी होगी। इस संधि के अनुसमर्थन के बाद सभी संधि हथियार राज्यों के द्वारा इस संधि पर हस्ताक्षर करने और अन्य राज्यों के द्वारा इस संधि पर हस्ताक्षर करने के बाद अनुसमर्थन के अपने साधन के जमा होने के बाद ये संधि लागू होगी। इस संधि के उद्देश्य से एक परमाणु हथियार राज्य, जिसने 1 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ से पहले परमाणु हथियार या अन्य परमाणु विस्फोटक उपकरणों का निर्माण या विस्फोट किया हो, प्रत्येक पार्टी को अपनी राष्ट्रीय संप्रभुता का प्रयोग करने पर संधि से हटने का अधिकार होगा। यदि उसने यह निर्णय लिया है कि इस संधि के विषय वस्तु से संबंधित अतिरिक्त सामान्य घटनाओं ने अपने देश के सर्वोच्च हितों को खतरे में डाल दिया है। यह संधि और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में तीन महीने पहले सभी अन्य दलों को इस तरह की वापसी की सूचना देनी होगी और इस तरह के नोटिस में अपने सर्वोच्च हितों को खतरे में डालने के संबंध में जो भी घटनाएँ हुई हैं उनका विवरण भी बताना होगा। भारत के संदर्भ में अगर हम विदेश नीति देखें, भारत और एनपीटी, इसकी आलोचना के संदर्भ में ये भारत का ये तर्क है। भारत को ये लगता है कि एनपीटी भेदभावपूर्ण है। एनपीटी में दो प्रकार के सदस्य होते हैं, एक तो न्यूक्लियर वेपन्स स्टेट और दूसरा नॉन न्यूक्लियर वेपन स्टेट, यानी जिनके पास परमाणु क्षमता है वो और जिनके पास क्षमता नहीं है वो। केवल पाँच देश हैं चीन सहित जिन्होंने 1970 से पहले परमाणु उपकरणों को निकाल दिया था, उन्हें परमाणु हथियार राज्य का दर्जा दिया था। कोई भी अन्य राष्ट्र जो एनपीटी पर हस्ताक्षर करना चाहता है उसे एक गैर परमाणु हथियार राज्य के रूप में काम करना होगा। तो 1974 में भारत ने अपने पहले उपकरण में, परमाणु उपकरण में विस्फोट किया। इसका अर्थ है कि भारत द्वारा एनपीटी पर हस्ताक्षर करने का एकमात्र विकल्प ये है कि वो गैर परमाणु हथियार राज्य बन जाए। भारत को एक न्यूनतम परमाणु निवारक की आवश्यकता है। यदि भारत एनपीटी को गैर परमाणु हथियार राज्य के रूप में हस्तांतरित करता है तो भारत न्यूनतम परमाणु निवारक भी नहीं रख सकेगा। और पड़ोसी देश चीन और पाकिस्तान के साथ युद्ध जो अक्सर होता रहता है भारत के लिए, तो ये विकल्प बहुत ही आत्मघाती होगा, क्योंकि चीन और पाकिस्तान के पास भी परमाणु हथियार हैं। इसलिए राजनीतिक दृष्टि से स्पेक्ट्रम भर में लोकप्रिय राजनीतिक समर्थन एनपीटी पर अगर हस्ताक्षर भारत करने की बजाय परमाणु हथियार कार्यक्रम की ओर बढ़ रहा है। एनपीटी ने परमाणु और गैर स्पष्ट देशों के बीच बिजली के अंतर को अवैध को वैध बनाने की कोशिश की और इसने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में निशस्त्रीकरण या हथियार नियंत्रण के लिए कोई प्रावधान नहीं दिया। और यह फ्रांस और चीन के एन कार्यक्रम की जाँच करने में विफल रहा है, जिसने मास्को आंशिक परीक्षण प्रतिबंध संधि का उल्लंघन करते हुए परमाणु परीक्षण करने की नीति को जारी रखा। तो ये जो विभिन्न तर्क हैं उनके आधार पर आलोचकों का ये मानना है कि एनपीटी जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध है उसमें अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की दृष्टि से परमाणु हथियारों की समस्याओं को हल करने में सफल नहीं रही है और यह परमाणु निशस्त्रीकरण या हथियार नियंत्रण के लिए कोई योजना या योजना प्रदान करने में भी विफल है। तो इसकी पहली समीक्षा हुई 1975 में, फिर 1980 में हुई, फिर तीसरी समीक्षा हुई अक्टूबर उन्नीस में। लेकिन इन तीनों ही समीक्षाओं के बाद भी इस संधि के प्रावधानों को साकार करने या सुधारने में सफलता नहीं मिली। भारत के पूर्व विदेश मंत्री प्रणब मुखर्जी ने 2007 में जापान में टोक की राजधानी टोक्यो की यात्रा की थी। उस समय उन्होंने कहा था कि अगर भारत में एनपीटी पर हस्ताक्षर भारत ने नहीं किए तो वह अप्रसार के लिए प्रतिबद्धता की कमी के कारण नहीं है, बल्कि इसलिए कि एनपीटी एक दोषपूर्ण संधि है और यह सार्वभौमिक गैर भेदभावपूर्ण सत्यापन और उपचार की आवश्यकता को मान्यता नहीं देती, इसलिए भारत इसको स्वीकार नहीं करता। एनपीटी के बाद एक दूसरी जो संधि है वो है सीटीबीटी। ये शॉर्ट फॉर्म है, इसके फुल फॉर्म है व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि। व्यापक परमाणु प्रतिबंध संधि सीटीबीटी, जिसे शॉर्ट में कहते हैं, सभी परमाणु विस्फोटों पर प्रतिबंध लगाने वाली संधि है। हर जगह सभी के द्वारा संधि पर जिनेवा में निशस्त्रीकरण सम्मेलन में बातचीत की गई और संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा इसे अपनाया गया। यह संधि संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा 10 दिसंबर सॉरी 10 सितंबर उन्नीस सौ छियानवे को अपनाई गई थी। 24 सितंबर उन्नीस सौ छियानवे को न्यूयॉर्क में इसको हस्ताक्षर करने के लिए खोला गया और इसे आठ में से पाँच परमाणु सक्षम राज्यों सहित इकहत्तर राज्यों द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे। अक्टूबर 2016 तक एक सौ छियासठ देश, देशों ने इसकी पुष्टि की और 17 राज्यों ने इस पर साइन किए और इस संधि के अनुलग्नक दो में सूचीबद्ध चौवालीस राज्यों के द्वारा इसकी पुष्टि किए जाने के 180 दिनों के बाद ये संधि लागू होने की बात कही गई। इसमें परमाणु ऊर्जा, रिएक्टर अनुसंधान, रिएक्टर इत्यादि से संबंधित प्रावधान भी थे। 2016 तक आठ अनुबंध दो राज्यों ने संधि की पुष्टि नहीं की। चीन, मिस्र, ईरान, इजराइल और संयुक्त राज्य अमेरिका ने इस पर हस्ताक्षर किए हैं, लेकिन संधि की पुष्टि नहीं की है। भारत, उत्तरी कोरिया, पाकिस्तान ने इस पर हस्ताक्षर नहीं किए हैं। यदि भारत की नीति इस संदर्भ में देखें तो उससे पहले हम देखेंगे सीटीबीटी की मूल विशेषताएँ कौन-कौन सी हैं। एक तो यह कि संधि ने हर तरह के परमाणु प्रति हथियारों के परीक्षण या परमाणु विस्फोट पर प्रतिबंध लगाया है। दूसरा ये कि सीटीबीटी के उल्लंघन की जांच के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय निगरानी प्रणाली स्थापित की जानी है थी। किसी भी भूमिगत, वायुमंडलीय या पानी के नीचे के विस्फोटों को पारंपरिक स्टेशनों के 1000 टन के बराबर से अधिक शक्तिशाली 20 स्टेशनों के नेटवर्क द्वारा पता लगाया जाना है। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय निगरानी प्रणाली या व्यक्तिगत देशों, जैसे जा, जहाँ जासूसी वगैरह गतिविधियाँ होती हैं, उनके माध्यम से इसे नहीं होना चाहिए और द्वारा निगरानी के आधार पर एकत्र की जानकारी के आधार पर भी किसी देश के द्वारा ये देखने के लिए निरीक्षण का अनुरोध किया जा सकता है कि वहाँ पर विस्फोट हुआ है या नहीं। और निरीक्षण के द्वारा ये स्पष्ट होना आवश्यक है कि वहाँ पर परमाणु विस्फोट न हुआ हो। तो इस प्रकार ये कुछ विशेषताएँ सी की हैं जिसको हस्ताक्षर करने वाले देशों के द्वारा फुलफिल किया जाना आवश्यक है, उसके अनुसार चलना आवश्यक है।